बीजेपी की प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बता देता हूं प्रॉब्लम यह है और इस यात्रा ने इसको मैं कह सकता हूं छोटी तरीके से दिखाया है बड़ी तरीके से नहीं दिखाया है छोटी तरीके से दिखाया है कि अभी मैंने शुरुआत किये बीजेपी का प्रॉब करने में लगा दिये और मेरी एक यहां पर उन्होंने इमिज बना दिये अब लोग सोचते हैं कि ये मेरे लिए नुकसान दायक है मगर एक्चली ये मेरे लिए फाइदे मन्द है क्यों क्योंकि सचाई मेरे हाथ में है और सचाई को छुपाया नहीं जा सकता है तो जतना पैसा ये मेरे image को खराब करने में डालेंगे उतनी शकुति वो मुझे दे रहे हैं उतना manoeuvring room वो मुझे दे रहे हैं आप देखना क्योंकि सच्चाई को चुपाया नहीं जा सकता है और जहां तक पर्सनल अटैक्स की बात है पर्सनल अटैक्स इसलिए आते हैं क्योंकि व्यक्ति राजनेतिक पोजिशन लेता है अगर आप बड़ी शक्तियों से लड़ोगे तो पर्सनल अटैक आएगा अगर आप किसी शक्ति से लड़ नहीं रहे हो अगर आप ऐसी फ्लोट कर रहे हो तो पर्सनल अटैक नहीं आएगा तो मैं जानता हूँ जब मेरे परस्थ नल लाटाक आता है तो मैं सही काम कर रहो हूँ मैं सही डारेक्शन-पर चल रहा उं तो एक तरह कैसे जो परस्थिल लड़ लाना है यह पैसा बीजे प्मेर इमेज को खराब करने में डालती है। ये एक प्रकार से मेरा गुरू है यह मैं जो सिखाता है कि भेया इधर जाना है इधर नहीं जाना उधर जाना है क्योंकि लड़ाई क्या है लड़ाई जो आपके सामने खड़ा है लड़ाई उसकी सोच को गहराई से समझने की है ठीक है और मैं आस्ते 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 RSS और BJP की सोच को बहुत गेराई से समझ लगा हूँ तो लड़ाई में आगे बढ़ रहा हूँ और अगर आगे बढ़ रहा हूँ तो सब कुछ ठीक है